हेलो एवरीवन, मैं vishwajeet singh आप सभी का The E Nub पर स्वागत करता हूं। दोस्तों, आज की इस वीडियो के अंदर में हम यूनिट सेवन पढ़ने वाले हैं MA History MHI-08 का, जिसके अंदर में हम बात करेंगे कि इस पर्टिकुलर यूनिट के अंदर में कितने चैप्टर्स हैं, कौन-कौन से क्वेश्चन बनेंगे, किस तरह के टॉपिक्स बनेंगे, क्वेश्चंस के पैटर्न क्या होंगे। और ये जो शॉर्ट वीडियो है वो एक सेलेक्टिव स्टडी के लिए आपके लिए बहुत ज़्यादा बेनिफिट होने वाला है। एग्जाम का डेट अनाउंस हो चुका है, ठीक है, टाइम कम है, तो अगर आपको पता हो कि इस पर्टिकुलर यूनिट के अंदर में ये चैप्टर है, इस चैप्टर के अंदर में ये टॉपिक है, इस तरह के क्वेश्चन है, तो आप सिर्फ उन्हीं को पढ़ोगे और अच्छे नंबर ला सकते हो, सारा पढ़ने की जरूरत नहीं रहेगी। तो सेलेक्टिव स्टडी के लिए वीडियो बहुत ज़्यादा हेल्पफुल रहेगा, तो वीडियो को लास्ट तक देखिएगा जिससे आपको चीज़ें समझ में आए। चलिए स्टार्ट करते हैं अपना वीडियो। तो यूनिट सेवन की अगर मैं बात करूं तो यूनिट सेवन के अंदर में हम बात करेंगे आधुनिक चिंताएं की। अब देखो, मॉडर्न वर्ल्ड है, धीरे धीरे हमने समझ लिया कि पर्यावरण है क्या, पर्यावरण का हम बचाव कैसे करेंगे, स्थिति किस तरह से रही, ठीक है, औपनिवेशिक काल में किस तरह से रहा, आधुनिक काल में किस तरह से रहा, औद्योगिकरण के टाइम पे किस तरह से रहा, सब कुछ हमने समझ लिया। अब लोगों के मन में कुछ चिंताएं भी थी, प्रॉब्लम्स भी थी आधुनिक समय में, तो किस प्रकार की थी उसके बारे में हम यहाँ पे डिस्कस करेंगे। तो पहला चैप्टर है हमारा चैप्टर नंबर बाईस में, जिसके अंदर हम बात करते हैं विकास एवं पर्यावरण चिंताएं, किस तरह से विकास हुआ, विकसित हुए हम, और पर्यावरण चिंताएं कौन कौन सी थी। तो अलग अलग लोगों का जो ग्रुप था उन्होंने अलग अलग तरीके से चिंताएं व्यक्त करी। तो पहला आता है डीप इकोलॉजी का, इसमें चार तरह की विचारधारा की हम बात करेंगे। तो पहला आता है डीप इकोलॉजी का, जिसके थ्रू ये कहा जाता है कि मानव के द्वारा, मानव का जो पूरा शरीर है, मानव मतलब मानव जो है, मानव का किस तरह से पर्यावरण के साथ अंतर संबंध है, ठीक है, उसके ऊपर में डीप गहरी थिंकिंग के थ्रू सोचा गया, ठीक है, क्या चीज़ें हैं, चिंताएं जो व्यक्त की गई, वो यहाँ पे डीप इकोलॉजी कहा जाता है। इसको हिंदी में अभिन्न परितंत्र भी कहा जाता है, ठीक है। तो अलग अलग नामों से भी बोला जाता है, तो नाम को थोड़ा ध्यान रखना। तो यहाँ पे नॉर्मली हमें इन जितनी भी मैं विचारधाराएं बताने वाला हूँ अभी, इसके अंदर में सिर्फ हमें यह बताना है कि इस विचारधारा, इस पर्टिकुलर आइडियोलॉजी के थ्रू पर्यावरण को किस तरह से दिखाया गया, वो आपको यहाँ पे डिफाइन करना है। तो पहला आ गया डीप इकोलॉजी, ठीक है। दूसरा यहाँ पे हम बात करते हैं सामाजिक परितंत्र के बारे में, ठीक है। सामाजिक परितंत्र के अंदर में क्या हुआ कि समाज किस तरह से पर्यावरण को देखता है उसके बारे में आप बताओगे। तीसरा यहाँ पे रहता है कि महिलावादी परितंत्र, जो महिलाएं थी, महिलावादी जो विचारक थे, उन, उन्होंने किस प्रकार से पर्यावरण को देखा, वो आप यहाँ पे डिफाइन करोगे। चौथा रहता है समाजवादी, ठीक है। अब देखो, एक हम समाज में रह रहे हैं ना, तो समाज भी तो देखेगा ना पर्यावरण को कि किस हिसाब से देख रहा है, उसके हिसाब से पर्यावरण क्या है, पर्यावरण की जरूरतें क्या हैं, तो समाज ने किस हिसाब से पर्यावरण को एक्सेप्ट किया, किस हिसाब से देखा, उसने क्या माना, तो वहां पे उसके बारे में आप बताओगे। तो यहाँ पे चार टॉपिक रहेंगे, चार आइडियोलॉजी है, चार विचारधारा है पर्यावरण को लेकर, पर्यावरण की चिंताओं को लेकर जिन्होंने व्यक्त करी, वो आप यहाँ पे डिफाइन करोगे। किसने क्या व्यक्त करी वो मैंने पहले वीडियोस में बता रखा है, तो आप उसको वीडियोस को देखो, उससे समझ में आएगा, नहीं तो आप बुक पढ़ो, वहां पे बहुत बेटर तरीके से दे रखा है, वहां से समझ में आ जाएगा। अगले चैप्टर की ओर बढ़ते हैं, और ये जितने भी टॉपिक्स है ना, सारे दस नंबर के टिप्पणी बेसिस क्वेश्चन पे आते हैं, तो टिप्पणी के लिए बहुत यूजफुल टॉपिक्स हैं, उसको जरूर देखें। अगला चैप्टर है चैप्टर नंबर तेईस, जिसके अंदर में हम बात करते हैं जैव विविधता।
जैव विविधता है क्या? देखो बायोडाइवर्सिटी इन इन इंग्लिश, इसके अंदर में देखो जो भी सभी सजीव है, मैं अलग तरीके से दिखता हूँ, आप अलग तरीके से दिखते हो, पेड़ पौधे जीव जंतु, ये सारे जैव विविधता के मतलब प्रमाण के तौर पे देखें जैव विविधता कहलाते हैं। सजीवों को हम जैव विविधता के तौर पे देखते हैं, ठीक है। ये इस तरह इस तरह से मान के चलिए। तो जैव विविधता होती क्या है, जैव विविधता की जरूरत क्यों है, क्या आवश्यकता है, आधुनिक समय में जैव विविधता किस प्रकार से है, उसको लेकर एक क्वेश्चन आ जाता है, तो वो आप यहाँ पर बताओगे, ठीक है। अगला जो चैप्टर है चैप्टर नंबर 24, जिसके अंदर में हम बात करते हैं पर्यावरण संसाधन और पेटेंट्स। यहाँ पे पर्यावरण संसाधन किस तरह से उपयोग किया गया, किस तरह से संसाधनों को विकसित किया गया, जो पर्यावरण संसाधन है उसको किस तरह से विकसित किया गया। ऊपर हमने पढ़ लिया ना संसाधनों का किस तरह से दोहन हुआ, किस तरह से संरक्षण किया गया, संरक्षण के लिए क्या क्या उपाय अपनाया गया, सब कुछ पढ़ लिया। अब उस संसाधनों के ऊपर में पेटेंट्स लाया गया। एक पेटेंट्स होता है जो किसी भी चीज़ का, अगर मान लो मैंने कोई पेन बनाया तो उसके ऊपर मैंने अपना अधिकार जमाने के लिए पेटेंट करवा लिया, ठीक है, गवर्नमेंट से जाकर कि भैया ये मेरे नाम का है, कोई इसको कॉपी नहीं कर सकता है। मैंने वीडियो डाली The E Nub पर, तो कॉपीराइट अधिकार मेरा हो गया इस पर, क्योंकि मैंने बनाई है, मैंने डाली। अगर कोई मेरी वीडियो कॉपी करके डालेगा यूट्यूब पे दूसरे चैनल पे, तो मैं उसको कॉपीराइट क्लेम कर सकता हूँ उस, क्योंकि वो मेरी वीडियो है, उसकी अर्निंग मेरी होगी, ठीक है, ये माना जाएगा क्योंकि मैंने वर्क किया था ना इस वीडियो पे, उसने तो सिर्फ अपलोड किया, तो उस तरीके से चीज़ें। यहाँ पे पेटेंट्स किस तरह से वर्क करता है आप मुझे कमेंट करके बताइए। यहाँ पे पेटेंट जो वर्ड है, पेटेंट्स, इसका मतलब क्या है? एक पेटेंट अलग है, पेटेंट्स यहाँ पे जो वर्ड मैंने यूज़ किया पर्टिकुलरली इसी लेसन के अंदर में, इसका मतलब क्या है कमेंट करके बताइए, देखते हैं कितने Students को पता है। अगला जो चैप्टर है आपका 25वां, जिसके अंदर हम बात करते हैं विकल्प के बारे में। ऑप्शंस क्या है, विकल्प क्या है। तो यहाँ पे देखो अलग अलग विचारकों के बारे में डिस्कस किया जाता है कि जैसे आज के समय में पर्यावरण की स्थिति किस तरह से है, लोग किस तरह से पर्यावरण का दोहन कर रहे हैं या उपयोग कर रहे हैं, क्या लोगों की थिंकिंग है पर्यावरण को लेकर। तो विकल्प के तौर पे यहाँ पे पहला तो आ जाता है गांधीवादी विचारधारा का कि भैया गांधी जी ने क्या माना। तो गांधी जी ने देखा कि भैया देखो अगर आपको विकसित होना है, पर्यावरण को सुरक्षित रखना है, तो आपको ग्राम प्रधान के तौर पर चलना पड़ेगा, एक पूरे विश्व को ग्रामीण व्यवस्था के तौर पर बदलना पड़ेगा। ग्रामीण व्यवस्था के तौर पे बदलोगे, गांव गांव के तौर पे बदलोगे, तब आप विकास कर पाओगे, ये गांधी जी ने माना, ठीक है। यहाँ पे जो गांधी जी की हिंद स्वराज करके जो लिखी जाती थी, स्वराज वाली पुस्तक होती थी, जो पत्रिका होती थी, उसके अंदर में इसके बारे में बहुत डिटेल में दिया गया है, क्वेश्चन उससे रिलेटेड भी आ जाएगा। दूसरा यहाँ पे टॉपिक रहता है आंदोलन का। अब देखोगे ना भारत के अंदर में कई तरह के आंदोलन हुए जो अलग अलग तरह के थे। चिपको आंदोलन, ठीक है, चिपको आंदोलन के अंदर में क्या हुआ, जहाँ पे गांधी जी की मतलब जो महिला, सॉरी गांधी जी कह रहा हूँ, महिलाएं जो थी वो पेड़ से चिपक कर पेड़ को बचा रही थी, ठीक है, चिपको आंदोलन। तो वो किस प्रकार से रहा, चिपको आंदोलन का क्या मोटिव रहा, किस तरह से पर्यावरण को बचाया गया, जरूरत क्यों है आंदोलन की, अलग अलग समय पे अलग अलग आंदोलन चलते रहे, ठीक है, तो वो यहाँ पे आप डिफाइन करोगे, ठीक है, समझ में आता है। तो किस तरह से पर्यावरण के समय में नए युग के अंदर में नई चीज़ों की जरूरत है, किस तरह से चीज़ें चेंजेस हो रही है, वो यहाँ पे विकल्प वाले ऑप्शन में आ जाता है, ठीक है। तो गांधी जी ने अपनी जो आइडियोलॉजी रखी वो यहाँ पे रखा जाता है कि भैया देखो गांधी जी ने ये माना था विकल्प के ऑप्शन के तौर पर। चिपको आंदोलन देख सकते हो कि एक नया मोटिव था, लोगों ने इस तरह से पेड़ बचाया तो आप किस तरह से लगा सकते हो, बचा सकते हो, वो करो, ठीक है। तो ये चीज़ें रहती हैं। तो यहाँ पे ये जो MA History का mhi 08 का जो बुक था वहाँ पे ख़त्म हो जाता है।
और जो भी रिस्पॉन्स रहे आप सभी स्टूडेंट्स का, अगर आपके लिए लगता है कि ये वीडियो जो मैंने वीडियो डाली है mhi 08 का और भी बाकी सारी वीडियोस MA History की, अगर आपके लिए वैल्यूबल है, ठीक है, तो थैंक यू कर सकते हो आप मुझे, थैंक यू बोल सकते हो, ठीक है। और कमेंट करके थैंक यू बोलिए, अपने सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म पे हमारे The E Nub का स्टेटस लगाइए, ठीक है, आप थैंक यू बोल सकते हो हमें स्टेटस लगाकर, ठीक है। हम बहुत ज़्यादा हेल्पफुल फील करेंगे, क्योंकि जब कभी कई बार क्या होता है, जैसे मान लो मैं कहीं बाहर जाता हूँ, कुछ समय पहले मैं मैदानगढ़ी IGNOU के सेंटर गया हुआ था, तो वहाँ पे कुछ स्टूडेंट्स ने मुझे पहचाना कि ये सर है, क्योंकि मेरी वीडियोस में मेरी वॉइस ही रहती है, फेस बहुत कम स्टूडेंट्स ने देखा है। तो वो जब पहचानते हैं, वो जब थैंकफुल बोलते हैं वहाँ पे कि सर मैं नंबर इतने अच्छे आए, या फिर कोई कमेंट करके बोलता है या मैसेज करके बोलता है, तो बहुत ज़्यादा खुशी मिलती है। इसका रीज़न दो है। पहला रीज़न ये दोस्तों कि जो MA History की क्लासेस होती हैं वो बहुत महंगी होती है, अफोर्ड नहीं कर सकते सारे बच्चे, मैं भी नहीं कर पाता था, ठीक है। मैंने कुछ क्लासेस ली हैं, 2 4 5 क्लासेस ली हैं, और उसके बाद जब मुझे लगा कि मेरी फैमिली अफोर्ड नहीं कर सकते तो उसके बाद मैंने छोड़ा। और यूट्यूब पे पढ़ाने का रीज़न ये है, मैं कोई ये नहीं कि मेरे पास कोई डिग्री होल्डर हूँ और मैं बहुत बड़ा टीचर हूँ, प्रोफेसर हूँ, पढ़ा रहा हूँ। मैं भी एक नॉर्मल सा स्टूडेंट हूँ, मैं खुद भी पढ़ रहा हूँ अभी, ठीक है, मैं भी अपनी आगे की तैयारी कर रहा हूँ। MA History बस मेरा कंप्लीट हो चुका है, ठीक है। और एक हेल्प करने के लिए ग्रुप स्टडी के तौर पे, एक दोस्तों की तरह, भाइयों की तरह, ठीक है, आपको मैं स्टडी करवा रहा हूँ, ठीक है। तो जब कोई स्टूडेंट मदद करता है ना वहाँ पे, जब एक लाइक शेयर सब्सक्राइब करता है, कमेंट करता है, तब एक खुशी मिलती है कि हाँ यार मैंने किसी के लिए तो अच्छा काम किया, ठीक है, समझ रहे हो मेरी बात। तो वहाँ पे ये फील होता है। तो अगर आपको लगता है कि मैंने 0.1% भी कहीं पर भी आपके लिए वैल्यूबल रोल प्ले किया है, आपकी स्टडी के अंदर मैं कहीं भी हेल्पफुल रहा हूँ, तो आप कमेंट कीजिए, लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और एक स्क्रीनशॉट लीजिए हमारे चैनल का या लिंक लीजिए, उसको अपने ग्रुप में लगा डालिए, ठीक है, फेसबुक पोस्ट कीजिए, इंस्टाग्राम पे पोस्ट कीजिए, मैं बहुत ज़्यादा खुश हूँ, मुझे टैग कीजिए, ठीक है। और thank you so much for watching me, thank you so much for listening me. अगर कोई भी हेल्प चाहिए कमेंट कीजिए, वहाँ पे सभी सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म के लिंक है, वहाँ से मैं डायरेक्टली आपको हेल्प कर पाऊँगा। Bye bye, take care, all the best.